Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो कैसे हैं आप लोग? तो देखिए दोस्तों, भारतीय डाक विभाग ने उत्तराखंड में जीडीएस और अन्य वरीय पोस्ट पर वैकेंसी निकाली है। यहाँ पे ये पूरा नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं। टोटल 724 इसमें पोस्ट है दोस्तों। लिंक इसका ओपन हो चुका है, ऑनलाइन इसको आपने अप्लाई करना है। Online applyकरने का जो लिंक है दोस्तों वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दिया हुआ है, आप डायरेक्टली वहां पे जाके अप्लाई कर सकते हैं। अगर पूरा नोटिफिकेशन आपको डिटेल में पढ़ना है तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए। टेलीग्राम चैनल जो हमारा है दोस्तों वो ओपन चैनल है, उसको डायरेक्टली आप अपने टेलीग्राम ऐप पर जाकर सर्च कर सकते हैं और ज्वाइन कर सकते हैं। अगर नहीं हो पा रहा वैसे भी तो फिर आपको मैं यहाँ पे लिंक दे रहा हूँ इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उस लिंक पर जाकर टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए, क्योंकि वहाँ पे डेली आपको करंट अफेयर्स मिलते हैं, डेली आपको अन्य अपडेट्स मिलते हैं, तो महत्वपूर्ण है टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कीजिए। तो देखिए दोस्तों, ये यहाँ पे जो नोटिफिकेशन निकला है ये जीडीएस के लिए निकला है, ठीक है। जीडीएस तो आप जानते हैं, ग्रामीण डाक सेवक जिसको बोलते हैं। ब्रांच पोस्ट मास्टर की भी इसमें पोस्ट है और साथ ही असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर, ठीक है। तो ये तीन पोस्ट हैं इसमें। तो अलग अलग जनपदों के हिसाब से यहाँ पे वैकेंसी डिवाइड की गई है, जो हमारे तेरह जनपद हैं। अभी हम देखेंगे टोटल पूरा नोटिफिकेशन, ठीक है। और यहाँ पर जहाँ पे जो भी पोस्ट की रिक्वायरमेंट है, लाइक कहीं पे ब्रांच पोस्ट मास्टर की रिक्वायरमेंट है, कहीं पे जीडीएस की है, तो उसी के हिसाब से आपको सिलेक्शन मिलेगा, ठीक है। तो पूरा ये देखिए यहाँ पे देख सकते हैं, branch post post master BPM, इसके बाद देखिए assistant branch post master ABPM, और इसके बाद जो है डाक सेवक, ठीक है। तो ये है तीन पोस्ट इसमें टोटल। और जो इसमें देखिए जो आपको इसमें सैलरी वगैरह होगी, जो आपके यहाँ पे टोटली आपका ग्रॉस सैलरी होगी वो क्या होगी, ब्रांच पोस्ट मास्टर के लिए देखिए अगर आप चार मिनिमम चार घंटे काम करते हैं, ठीक है, तो इसका स्लैब है बारह हज़ार का, और पाँच घंटे का काम होता है तो फिर चौदह हज़ार पाँच सौ। वैसे ही डाक सेवक और ए बी पी एम जो है उनके लिए दस हज़ार चार घंटे के लिए, और अगर पाँच घंटे काम करते हैं वो लोग तो बारह हज़ार, ठीक है। तो एक हिसाब से बोल सकते हैं जब तक आप कोई बड़ी जॉब की तैयारी कर रहे हैं तब तक आप ये एज अ पार्ट टाइम इस जॉब को ले सकते हैं। बहुत अच्छा है, आपको अपना नज़दीकी पोस्ट ऑफिस इसमें मिल जाएगा और अच्छे से आप वहाँ पे जॉब करेंगे। और सबसे बड़ी बात ये सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब होती है, इसमें आपको टाइम टू टाइम सैलरी दी जाएगी। ऐसा नहीं होगा जैसे हमारे स्टेट में देखने को मिलता है, जो हमारे स्टेट एम्प्लॉयज़ हैं थोड़ा डिले हो जाता है उनकी सैलरी में, लेकिन यहाँ पर आपको टाइम टू टाइम सैलरी भी मिलेगी, ठीक है। बाद में आपके प्रमोशन के चांसेस भी यहाँ पर रहते हैं। अब एलिजिबिलिटी की मैं बात करूँ दोस्तों, तो एलिजिबिलिटी इसमें दोस्तों आपकी रखी गई है। सबसे पहले एज की मैं बात करूँ तो एज है मिनिमम 18 और मैक्सिमम 40, यानी कि मिनिमम 18 साल, न्यूनतम 18 साल होनी चाहिए आपकी एज और अधिकतम 40 साल होनी चाहिए, ठीक है। बाकी जितनी भी कैटेगरीज हैं उनको यहाँ पे एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा as per central government rule. अब यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करूँ मैं एजुकेशनल, तो यहाँ पे केवल टेंथ पास है आपका, और यही टेंथ पास बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है दोस्तों, क्योंकि जो आपकी मेरिट बनेगी वो इसी टेंथ लेवल के सर्टिफिकेट जो आपके मार्क्स है, जो आपने मार्क्स गेन किए हैं उसी मेरिट पे बनेगी, ठीक है। यहाँ पे कोई आपका एग्जाम नहीं होगा इस पोस्ट के लिए, ऑटोमेटेड कंप्यूटर जनरेटेड यहाँ पे आपकी मेरिट आएगी आपके दसवीं के प्राप्तांक के आधार पर। तो जिन लोगों के दसवीं में अच्छे मार्क्स हैं, एट्टी परसेंट, नाइन्टी परसेंट, उन लोगों के लिए यहाँ पे बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। और इसके साथ साथ आपको कंप्यूटर का नॉलेज इसमें मैंडेटरी लिखा गया है, देखिए compulsory knowledge of local language और कंप्यूटर नॉलेज होना चाहिए। लोकल लैंग्वेज का भी आपको अच्छे से पता होना चाहिए। उत्तराखंड की लोकल लैंग्वेज यहाँ पे दी गई है, हिंदी में दिया गया है, तो हिंदी तो आप सभी को आती है। बाकी सर्किल यहाँ पे दिए गए, देखिए उत्तराखंड का सर्किल भी होगा इसमें। बेसिक कंप्यूटर ट्रेनिंग आपके पास होनी चाहिए, ठीक है। बाकी इसमें अन्य महत्वपूर्ण बातें दी गई है दोस्तों, वो आप रीड कीजिएगा। मैं पूरा नोटिफिकेशन टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा। मैं फिर से बोल रहा हूँ, टेलीग्राम चैनल अगर आपने हमारा ज्वाइन नहीं किया तो कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और बिना लिंक के भी करना चाहते तो आप अपने टेलीग्राम ऐप पर जाइए, सर्च का जो बटन होता है उसमें लिखिए Devbhoomi Career Point और डायरेक्ट आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो बाकी देखिए यहाँ पे जो सिलेक्शन प्रोसीजर होगा दोस्तों, ये सभी मैंने आपको बता दिया है। सिलेक्शन क्राइटेरिया देखिए यहाँ पे पूरा दिया गया है, टेंथ के मार्क्स के बेस पे बनेगा ये पूरा, ठीक है, ये देख सकते हैं आप। और जिनका देखिए जो जो हमारे सीबीएसई बोर्ड वाले हैं, जिनको यहाँ पे जो हमारे ग्रेड्स मिलते हैं, पॉइंट्स मिलते हैं, ठीक है, तो उनका यहाँ पे कैसे किया जाएगा वो भी दिया गया है, देखिए, ठीक है। तो भर लीजिएगा जो भी एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं, और जो चाहते हैं कि अभी कुछ जॉब मिल जाए तो वो लोग भर सकते हैं। लिंक खुल चुका है आठ जून से और लास्ट डेट है इसको अप्लाई करने की सात जुलाई तक, ठीक है। और जो लिंक है इसको अप्लाई करने का वो मैंने नीचे दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं लिंक है, ठीक है। और आपको इतनी चीज़ें यहाँ पे भरना है इस फॉर्म को सबमिट करते समय। फीस की मैं बात करूँ तो सौ रुपये की पेमेंट होगी इसमें आपकी, ठीक है। तो सौ रुपये आपको इसमें देने हैं। Applicant category of O C, O B C, E W S male, सौ रुपये आपको देने हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे देखिए payment of fees exempted for all female trans women candidates as well PWD candidates, तो इनके लिए यहाँ पे एग्जेम्प्टेड है, यानी कि शुल्क माफ है, फीमेल के लिए कोई शुल्क नहीं है और अन्य के लिए भी। बाकी आपने देखिए स्कैन करने सभी डॉक्यूमेंट्स वगैरह कैसे करना है सभी चीज़ें दी गई इसमें। हेल्पलाइन नंबर भी दिया गया अगर आपको कोई इश्यू आता है तो इस फॉर्म को आप अच्छे से भर लीजिएगा दोस्तों। आप देखिए यहाँ पे वैकेंसीज आप देख सकते हैं, ठीक है। तो अल्मोड़ा में है, देखिए यहाँ पे दिया गया है जो चार्ट है उसमें कौन कौन सी वैकेंसी है। अल्मोड़ा देखिए, ठीक है, हेड ऑफिस नेम, ठीक है, फिर उसके बाद branch office name, post name, ठीक है, कैटेगरी यहाँ पे जनरल की पोस्ट है जैसे देखिए, और किसकी पोस्ट है, हेड पोस्ट मास्टर, ठीक है, अथॉरिटी है माफ़ कीजिएगा। एक पोस्ट है दस हज़ार की, यानी कि ये जीडीएस या जो असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर है उसकी पोस्ट होगी, ठीक है। तो ऐसे यहाँ पे सभी पोस्टर दिए गए, पूरा आप देख सकते हैं ये चार्ट। तो इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम चैनल से, ये पूरा पीडीएफ में शेयर कर रहा हूँ। तो जो भी एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं दोस्तों इसको भर लीजिएगा। देखिए अभी कोरोना क्राइसिस के कारण आप देख सकते हैं जॉब्स की कितनी कमी आई है। ये ना सोचे कि मैं बीएससी एमएससी हूँ तो मैं इस फॉर्म को ना भरूँ। सबसे पहले प्राथमिकता है एक जॉब प्राप्त करना, उसके बाद आप अपने भविष्य की योजनाओं को प्लान कर सकते हैं, अपनी भविष्य की जो योजनाएं हैं उन पर अमल कर सकते हैं। तो आप अभी ये ना सोचे कि ये छोटी जॉब है, अभी रोजगार बहुत ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों, ठीक है, जैसे हालात अभी हो रहे हैं। तो जैसे आप देख सकते हैं जो फाइनली यहाँ पे देख सकते हैं आप, देखिए पोस्ट है उत्तराखंड में, ईडब्ल्यूएस के 38 हैं, ओबीसी के 96, पीडब्ल्यूडी ए की 2, पीडब्ल्यूडी बी जो कैटेगरीज होती है अलग अलग हमारी दिव्यांगजनों की, एससी की 134 है, एसटी की 27 है, जनरल की 411 है, यानी कि दो टोटल 724 पद है, ठीक है। तो कोई भी डाउट क्वेरी हो पूछ पूछ लीजिएगा आप, बाकी अच्छे से इस फॉर्म को भरिएगा और गर्ल्स भी खासकर इस फॉर्म को भरिएगा, फी एग्जाम्प्टेड है और साथ ही आप लोगों का मेरिट काफ़ी मेरिट के बेस पे यहाँ पे रिजल्ट बनने वाला, कोई पेपर देने भी नहीं जाना दूर, तो फॉर्म जरूर भरिएगा। So thank you for watching guys, कोई डाउट क्वेरी हो तो पूछिएगा जरूर।